सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं प्रशांत सोलंकी स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार vocab wonders में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, बहुत बेहतरीन ढंग से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। आज 11 जुलाई 2022 की हम complete vocab the Hindu newspaper से पढ़ने वाले हैं। इस क्लास के अंदर आपको इंपॉर्टेंट वर्ड्स आज के न्यूज़पेपर से, साथ ही साथ में इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स और इंपॉर्टेंट ईडियम्स हम आपको कराने वाले हैं। तो जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा फटाफट से, आपके जानने वाले पहचानने वाले यार प्यार परिवार सब तक वीडियो को पहुंचाइएगा और व्हाट्सएप स्टेटस जरूर लगाइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो अभी कर लीजिएगा। शुरुआत करते हैं और आज की क्लास का जो पहला आपका वर्ड है that is overhaul. Overhaul हम कई बार इसको सोचते हैं कि there was an overhaul of this, यानी किसी चीज का जब ओवरहॉल अगर हम करते हैं तो इसका मतलब होता है पूरे तरीके से किसी चीज को चेंज करके उसकी मरम्मत कर देना। तो किसी चीज की मरम्मत में जब हम बहुत मेजर चेंजेस करते हैं, पूरी तरीके से जब बदलाव कर देते हैं तो उसका ओवरऑल कहा जाता है। तो an examination of a machine और system including doing repairs on it and making changes to it, तो उसमें बदलाव करके पूरे सारे चेंजेस करके जो आपका रहता है उसी को ओवरऑल ओवरऑल ऑफ समथिंग कहते हैं। अगला आपका वर्ड है लैम्पून। ये एक वर्ब होती है। लैम्पून का मतलब बेसिकली क्या होता है? लैम्पून का मतलब होता है किसी को बहुत ज्यादा स्ट्रांगली क्रिटिसाइज करना किसी को, यानी किसी की कड़ी निंदा करना, ठीक है। तो जब हम किसी की कड़ी निंदा करते हैं सो we lampoon somebody और समथिंग, ठीक है। तो to criticise somebody और something publicly in a humorous way that makes them या it look silly. और खास करके कब कड़ी निंदा किस तरीके से करना, मजाक उड़ा के, ह्यूमर, ह्यूमर की मदद से अगर किसी की निंदा करते हैं तो उसी के लिए लगा देते हैं लैम्पून। अगला आपका वर्ड है स्ट्राइव। इसको बहुत बार हम यूज करते हैं, we strive for this, we strive for that. इसके साथ फिक्स्ड प्रेपोजिशन फॉर आती है, ठीक है। सो स्ट्राइव फॉर समथिंग होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज के लिए बेसिकली प्रयासरत होना, किसी चीज के लिए प्रयास करना। तो to try very hard to achieve something, कठिन प्रयास करना। अगला है आपका कॉग्निजेंस। कॉग्निजेंस, कॉग्निजेंस का मतलब होता है जानकारी। कॉग्निजेंस का मतलब होता है जानकारी, किसी भी चीज की जानकारी होना बेसिकली। सो नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग ऑफ समथिंग, किसी चीज की जानकारी, कॉग्निजेंस ऑफ समथिंग। अगला आपका वर्ड है रेजीम। रेजीम हम कब यूज करते हैं? जैसे किसी का शासन जब चल रहा होता है तो उस शासन के पूरे काल को रेजीम बोल देते हैं, ठीक है। जैसे कि अक्सर करके बोला जाता है, आपने सुना होगा अपार्थीड रिजीम जब चल रही थी साउथ अफ्रीका में। अपार्थीड रिजीम यानी कि वो वाला पीरियड जहां पे जो ब्लैक वाइट इनके सब में बीच में डिफरेंस रहता था, बड़ी खराब रिजीम बताते हैं। सो, ऐसा शासनकाल, और खास करके ये जो रिजीम होते हैं ये नॉर्मल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के तरीके से नहीं आते हैं, ये खास करके डिसऑनेस्ट वे से सत्ता हत्याई गई होती है उसको बोलते हैं सामान्यतः। सो अ मेथड और system of government specially one that has not been elected in a fair way, खास करके जो फेयर वे से नहीं आए हैं, ठीक है। अगला आपका वर्ड है इम्बेजल। इम्बेजल करने का वही मतलब होता है जो नेता लोग करते हैं, यानी कि गबन करना, घोटाले करना, ठीक है। सो इम्बेजल करना, इसके लिए एक और आपकी वर्ब होती है मिसअप्रोप्रिएट करना। सो इम्बेजल, इम्बेजल से आपका नाउन बन जाता है इम्बेजलमेंट। ऐसे ही मिसअप्रोप्रिएट और उससे नाउन बन जाता है misappropriation, misappropriation of money.
एम्बेजलमेंट ऑफ मनी यानी गबन कर लेना, किसी चीज का घोटाला कर लेना। तो to steal money that you are responsible for और that belongs to your employer. आगे देखेंगे मॉर्बिडिटी। मॉर्बिडिटी का मतलब क्या होता है मेरे भाई? मॉर्बिडिटी का मतलब होता है ये ना एक ऐसी अवस्था जिसमें बहुत सारे लोग बीमार हैं पर्टिकुलर डिजीज से एक से, या फिर वो सारे लोगों की संख्या जो बीमार हैं। So the fact of having a particular disease, अगर आपको कुछ बीमारी है तो मॉर्बिडिटी बोल देते हैं, या the number of people who have a particular disease उसको भी बोल देते हैं। तो अव्यवस्था कह सकते हैं इसको। अगला आपका वर्ड है निस। निस बेसिकली क्या होता है? देखो एक तरीके से इसको हम बार बार यूज कर रहे होते हैं। अगर हम इन्वायरमेंट की बात कर रहे हैं तो एक हैबिटेट होता है ना आपका, हैबिटेट, हैबिटेट के सेंस में इसको लगा सकते हैं निस, यानी कि जहां पे आप कंफर्टेबल हो, जो आपका कंफर्ट जोन है, सिंपल सी बात कहें तो इसको। बाकी अगर एनवायरमेंट से अलग अगर जनरल लैंग्वेज में देखें तो अ कंफर्टेबल और सूटेबल रोल, ऐसा रोल जिसमें आप कंफर्टेबल हो, ऐसी जॉब जिसमें आप कंफर्टेबल हो, ऐसा वे ऑफ लाइफ जीने का तरीका जिसमें आप कंफर्टेबल हो, वही आपका क्या कहलाएगा, निश कहलाएगा। आगे देखेंगे एलियास। एलियास बेसिकली क्या होता है? अज्यूम्ड नेम। खास करके ये अज्यूम्ड नेम होते हैं बड़े बड़े जो कवि होते थे ना, कवियों के नेम आप अक्सर करके पाओगे कि उनका जो एक्चुअल नाम है वो अलग है और जो उनका फेमस नाम है वो अलग है। तो जो फेमस नाम है उनको एलियास बोल देते हैं। कई बार ये नाउन होता है एलियास बेसिकली, ठीक है। और इसके अलावा एलियास का एक और जैसे एग्जांपल देखेंगे, जैसे कि I guess Akshay Kumar, Akshay Kumar का नाम अक्षय थोड़ी ना, शायद राजीव नाम है ना, ठीक है, ओरिजिनल जो नाम था, लेकिन बाद में बदल के ऐसे रख लिया, ठीक है। तो जो अलग नाम रख लेते हैं वही एलियास। आगे देखेंगे अगला आपका वर्ड है कॉन्स्टरनेशन। कॉन्स्टरनेशन, कॉन्स्टरनेशन का मतलब क्या होता है? मतलब कई बार होता है ना कि कोई अच-, अचानक से हमें कुछ ऐसी अनप्लेजेंट सी चीज मिली, कोई बुरी खबर मिली, जो फिर अंदर से जो घबराहट सी आती है ना, दिल जो बेचैन सा उठता है, उसी घबराहट को, उसी बेचैनी को कॉन्स्टरनेशन बोल देते हैं। तो घबराहट या बेचैनी जो होती है उसी को बोल देते हैं। अब कुछ फ्रेजल वर्ब्स देख लेते हैं। एक है ड्रिफ्ट ऑफ। ड्रिफ्ट ऑफ, देखो ऑफ का मतलब ये कुछ चीज बंद हो रही है तो नींद में चले जाना, ड्रिफ्ट ऑफ यानी कि सो जाना। एक है एंड इन। एंड इन का मतलब होता है किसी चीज का खत्म होना, और आगे जो भी पर्टिकुलर रिजल्ट होगा वो लिख देते हैं, end in this, end in that, ठीक है। तो किसी चीज का समाप्त होना, अंत होना। आगे फिगर आउट करना, फिगर आउट कर लिया यानी कि किसी प्रॉब्लम वगैरह को आपने सॉल्व कर दिया, किसी चीज का सोल्यूशन निकालना, ठीक है, टू अंडरस्टैंड या फाइंड द आंसर, समस्या का हल समझना। एक होता है गेट एट। गेट एट का मतलब होता है टू इम्प्लाई, टू इम्प्लाई, ठीक है, किसी चीज को इम्प्लाई करना, समझना, ठीक है। आगे देखेंगे गेट इन। गेट इन का मतलब होता है एंट्री करना किसी पे, गेट इन, ठीक है।
आगे देखेंगे तो ये आपके फ्रेजल वर्ब्स थे। कुछ ईडियम्स होते हैं, एक आपका ईडियम है योमिन सर्विस। योमिन सर्विस क्या होता है मेरे भाई? योमिन सर्विस का मतलब होता है एक बढ़िया काम, अगर आपके लिए कोई प्रॉपर ढंग से लगातार काम कर रहा है अच्छे से, तो उसी को योमेन सर्विस बोल देते हैं। तो एकदम कर्तव्यनिष्ठ होकर अगर कोई आपका काम करता है तो उसको योमेन सर्विस बोला जाता है उस काम को, ठीक है। सो एफिशिएंट और useful help in need. The final या last straw, the final straw या लास्ट स्ट्रॉ, इसको हम तब यूज करते हैं जैसे मान लीजिए जीवन में बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं और फिर एक समस्या जो कि सबसे बड़ी है उसी को फाइनल या लास्ट स्ट्रॉ बोल सकते हैं। लाइक आप ऐसे बोल सकते हैं जैसे एग्जाम जब आपको निकालना होता है, पहले फॉर्म भरना होता है, फिर प्री का पेपर देना होता है, फिर मेंस का पेपर देना होता है, तब वो फाइनल रिजल्ट है, तो वही फाइनल स्ट्रॉ है। प्रॉब्लम्स बहुत सारी थी, जो उसकी सबसे तगड़ी चीज़ है वो सबसे खतरनाक जो चीज़ होती है वो फाइनल स्ट्रॉ बोल देते हैं। So the last in a series of unpleasant events that finally make you feel that you can not continue to accept a bad situation, कि अब नहीं भाई, जिस जो चीज आपको ये कहने मजबूर कर दे अब नहीं भाई, थक गया, ठीक है। आगे be in a tight corner, be in a tight corner का मतलब क्या है? डिफिकल्ट सिचुएशन में होना। भाई आप अगर टाइट कॉर्नर में, इसका मतलब आप डिफिकल्ट सिचुएशन में हो। An elephant in the room, an elephant in the room का मतलब क्या होता है? एक ऐसी प्रॉब्लम, एक ऐसी समस्या जो सब जानते हैं कि ये समस्या है, लेकिन उसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। जैसे अभी जियो ने एक साथ में इतने सारे रेट्स बढ़ा दिए, ये एक बड़ी समस्या है, लेकिन सरकार की तरफ से या किसी की तरफ से कोई रिस्पॉन्स आया? कुछ भी नहीं। लोग बात ही नहीं करना चाहते क्योंकि पता है तीन ही आपके ऑपरेटर हैं। आप पाओगे कि लगभग 40% मार्केट जियो ने ऑक्यूपाई कर रखा है, लगभग 33% जो मार्केट है आपका वो एयरटेल ने ऑक्यूपाई कर रखा है, और इसके बाद में लगभग आपका 12-15% मार्केट लगभग ये जो वी आई है आपका वोडाफोन और आइडिया वाला, इन्होंने ऑक्यूपाई कर रखा है। यानी कि लगभग 90% में तीन ही तो प्लेयर हैं, अब बाकी के 10% में सब कुछ है, बी एस एन एल से लेके छोटे मोटे जितने प्लेयर हैं सब कुछ है। अब 90% वाले तीन लोग अगर एक साथ बैठ के कमरे में डिसाइड करें, एक काम करते हैं जी कल से रेट डबल, आपके पास में क्या ऑप्शन है? कुछ भी नहीं। प्रॉब्लम बहुत बड़ी है लेकिन कोई बात नहीं करना चाहता। हालांकि सरकार की तरफ से काफ़ी प्रयास रह रहे हैं इसके लिए कि बी एस एन का, बी एस एन एल का रिवाइवल हो। बी एस एन एल सरकारी कंपनी है, भारत संचार निगम लिमिटेड, भारत संचार निगम लिमिटेड ये सरकारी कंपनी है और इसके लिए काफ़ी प्रयास रहे हैं, पास्ट में भी रहे हैं, अब भी रहे हैं। अभी आपको शायद पता भी होगा कि बी एस एन एल का जो पूरा का पूरा टेंडर मिल रखा है वो बेसिकली टाटा को दे रखा है सरकार ने कि 2024 के अंदर टाटा ये इंश्योर करेगी, टाटा को लगभग 12,000 करोड़ का टेंडर मिला था कि टाटा ये इंश्योर करेगी कि इतना इंफ्रास्ट्रक्चर बी एस एन एल का लग पाए कि पूरे भारत के कोने कोने में B S N L four G network दे पाए।
और अभी तो बीएसएनएल का इस चीज़ का नेटवर्क है, इसके अलावा भी है आपको जो पता होना चाहिए कि 2025 में बीएसएनएल आपको 5G भी प्रोवाइड करे, इस चीज़ की भी व्यवस्था की गई है। तो मोदी सरकार के द्वारा बहुत सारे फंड बीएसएनएल के लिए दिए गए हैं, तो उम्मीद है कि बीएसएनएल का रिवाइवल हो जाएगा। और बीएसएनएल का रिवाइवल ही है जो अल्टीमेटली ये जो इंटरनेट के प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं इनको रोक सकता है। जैसे एक टाइम पे फ्यूल के प्राइसेस बढ़ते जा रहे थे तो फिर थोड़े टाइम के लिए रुक गए हैं, अब ऐसे ही कहीं ना कहीं इंटरनेट के लिए आपके बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि हम इतने आदी हो चुके हैं कि बिना इंटरनेट के अब हमारा काम नहीं चल सकता है। डेढ़ जी बी दो जी बी अगर दिन में ना हो तो बच्चों का काम ही नहीं चलेगा, बच्चों की पढ़ाई रुक जाएगी, क्योंकि सब कैसे पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, हर चीज़ ऑनलाइन चल रही है, तो सब कुछ रुक जाएगा अगर डाटा नहीं होगा, इंटरनेट नहीं होगा। उसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए जियो, एयरटेल सारे मिलके क्या करेंगे, प्राइस बढ़ा देंगे, बढ़ाते रह रहे हैं। जियो ने पहले फ्री दिया, फिर बहुत सस्ता दिया, फिर थोड़ा सा बढ़ाया, थोड़ा सा बढ़ाया, अब इतना बढ़ा दिया है कि बहुत ज़्यादा हो गया है, ठीक है। बाकी ऐसे बढ़ता रहेगा। तो एक ऐसी प्रॉब्लम है जिस पर लोग अभी बात नहीं कर रहे, लेकिन लोगों को करनी चाहिए। और भाई बीएसएनएल को सपोर्ट करते रहना चाहिए। अगर आप में बीएसएनएल का सिम है तो बहुत अच्छी बात है, उसको पोर्ट नहीं कराना। अगर नहीं है तो अपने नंबर को बीएसएनएल में अभी बेशक पोर्ट मत कराओ, लेकिन आगे आने वाले टाइम में ज़रूर करा लेना, क्योंकि बीएसएनएल का रिवाइवल भी जरूर होने वाला है, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला आपका आइडिया है gift of the gab. Gift of the gab क्या होता है, मतलब बोलने की जो कला है और जो नेचुरल कला होती है कुछ लोगों के अंदर, जो कि अंदर से आती है उनके, वो एक बनावटी कला नहीं है, है उनके अंदर। So the ability to speak easily and confidently in a way that makes people want to listen to you and believe you, वही होती है आपकी बोलने की कला, gift of the gab. Down to earth, down to earth होने का मतलब क्या होता है, प्रैक्टिकल होना, रीजनेबल होना एंड फ्रेंडली होना, यही होता है डाउन टू अर्थ होना। Face the music, face the music का मतलब है किसी चीज के अनप्लेजेंट कॉन्सिक्वेंसेस को फेस करना, फेस द म्यूजिक, ठीक है। अगर आपने कुछ गलत कर दिया है उसके लिए आपको क्रिटिसिज्म मिले, आपको उसका जो भी गलत रिजल्ट है उसको भुगतना। अगला आपका सेक्रेड का, सेक्रेड का मतलब होता है पवित्र। कोई भी ऐसी चीज, कोई कस्टम हो सकता है जो कि लोग क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, क्वेश्चन नहीं कर सकते, क्योंकि वो क्या है, आपको पवित्र मानी गई है, आपकी धार्मिक भावनाओं से जुड़ी है, उसी को बोल देते हैं सेक्रेड काउ। बाकी मेरे भाई अगर आप कंप्लीट इंग्लिश मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो ये है हमारा recorded batch, English special VOD batch. इस बैच के अंदर आपको बहुत कुछ मिल जाता है, अपडेटेड सारी क्लासेस मिलती हैं, क्लास नोट्स मिलते हैं, type wise level wise seats मिलती हैं, चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट मिलते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलते हैं सोल्यूशंस के साथ, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। बाकी ये हमारा नया लाइव बैच है, ये अभी अभी स्टार्ट हुआ है, आप इसमें भी चेकआउट कर सकते हैं। 999 के प्राइस में आपको बैच मिलता है। साथ ही साथ में ये हमारा कॉम्बो बैच है, इस कॉम्बो बैच के अंदर हमारे सारे टीचर्स होते हैं और सारे सब्जेक्ट होते हैं। कॉम्बो बैच सिर्फ 2699 में आपको मिल जाता है। बाकी अगर अब तक इंग्लिश रामबाण किताब नहीं ली है तो जरूर ले लेना, इससे बेहतर किताब आपको मार्केट में नहीं मिलेगी, ये मैं चैलेंज देके कह सकता हूँ, ठीक है। बाकी आज की वीडियो कैसी लगी जरूर बताना, और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, vocab wonders by Prashant sir और प्रशांत सोलंकी इंग्लिश आपका ये हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है, इसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना। आज के लिए और अभी के लिए रखेंगे सिर्फ इतना ही, बाकी मिलेंगे अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।